नमस्कार दोस्तों स्वाधात है आप सबका मेरे चैनल पर जब हम सुबह के समय शांती से पगीचे में बैठते हैं तो हम प्रकर्ति की मीठी आवाज और खुश सूर्ति का आनद लते हैं सुबह जल्दी प्रकर्ति की गोद में टहलने से हम स्वास्त और मजबूर बनते हैं यह हमारी स्वास्त के लिए बहुत अच्छा होता है एक छोटा बड़ा कार्डन सबके घर में होता है जिनने पेड़ पोधे से प्यार होता है घर में जितने भी पेड़ पोधे लगाएं कम ि लगते हैं लेकिन बजहर से बिखने वाले प्लांटर क कैने श Terror लगा सकते जिस की कीमत ना के बराबर हैं आप लोग भी हैंड्मेड प्लांटर बनाएं और उन में संदर संदर प्लांट लगा कर धर को सचा हैं मेरे पास कुछ वेस्ट पीवीसी पाइप हैं इन में से ही मैं प्लांटर बनाने वाली हूँ चलिए मेरे साथ आप भी सबसे कम कीमत में बनने वाला प्लांटर बनाएं पाइप के उपर मैंने लाइने लगाई हैं वहीं से ही उसे कट करेंगे पाइप को गैस के उपर पहले घरम करेंगे और फिर चाकू से उसको काटते जाएंगे यही एक मैथड है यहाँ फिर आप हार्डवेर की शॉप पे भी कटवा के ला सकते हैं उन्हों दरह से थ्री इंचेस की जगे छोड़ी है दो लाइन्स के बीच में भी त्री इंच का गैब दिया है आप अपने अकॉर्णिंग्स छोटा बड़ा गैब दे सकते हैं यह देखे यह मैंने घर में ही कट किया है बहुत हार्ड पाइप होता है लेकिन जैसे मैंने बताया है वैसे ही अगर कट करेंगे तो असानी से कट जाएगा पानी के निकासी के लिए मैंने चार पांच हॉल किया है छोटे होल मैंने थ्रेड बांधने के लिए करें है यह प्लांटर देखने में बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें एंड में मैं कुछ जरूरी टिप्स बताने वाली हूँ जो हमारे पौधो के लिए बहुत ही जरूरी होती है अब मैं इस प्लांटर पर रेड और वाइट एशिन इनमर पेंट से डेकुरेट करूंगी अगर आप चाहें तो इसे सिंपल भी रहने दे सकते हैं डेकुरेट करने से प्लांटर बीटिफुल दिखता है आप अपनी पसंद से कोई भी कलर और डिजाइन प्लांटर पर बना सकते हैं यहां मैंने थर्मकोल को लगाया है क्योंकि यह वाटर प्रूफ होता है जो न्यू विग्नेर्स हैं वह वो लोग यही सोच रहे होंगे कि यह स्मॉल स्टोंस में प्लांटर में क्यों रख रहे हूं यह स्टोंस इसलिए रखे जाते हैं कि होल में से मिट्टी भार ना आए और एक्स्ट्र पानी भी असानी से भार निकल जाए प्लांट्स लगाने से पहले हर प्लांटर में होल करना जरूरी है नहीं तो पानी जादा रहने से प्लांट्स गल जाएंगे और पौधा हमारा मर जाएंगे मैंने यह मिट्टी पहले से बनाकर रखी कप řिए अब इसमें कुछ मिट्टे डालेंगे प्लांट्स लगाएंगे और उपर से फिर थोड़ी मिट्ढेंगे उपर से हम फ़ोड़ा सा पाने बहां सा पानी तो सद्साहा जब करनेंगे तकि प्लांट्स मिट्टी में जम से क्योंकि इसमें मिट्टी डालने की बाद जादा वेट हो जाता है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि यह पता चले कि हमने इतने महनत से जो प्लांटर बनाया है वो गार्डन में लगाने के बाद कैसा लगता है और हमारी महनत सफल हुई या नहीं वैसे तो प्ला हाई-वाई प्लांटर की तो बात ही कुछ अलगी है क्योंकि उसमें हमारी महनत होती है मुझे प्लांटर बनाना सिबसे जादा पसंद है वीडियो की स्टार्टिंग में आपने कई प्लांटर देखेंगे वो सम्प हैंड मेंड और आउट आउफ वेस्टे पोधे लगाने तो सभी को आते ही हैं फिर भी मैं यहां टिप्स देना चाहूंगी इंसेक्ट्स हमारे प्लांट्स के ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी हैं और सेकिंड फर्टिलाइजर हम पोधा लगाने के बाद उपर से डालते हैं वही फर्टिलाइजर अगर हम मिट्टी में पहले से ही म कैसी लगी कमेंट्स पॉक्स में जरूर लिख कर बताएं वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें देखें कि तब यारा प्लांटर बनकर तयार हुआ है आप भी ऐसे ही प्यारे प्लांटर्स बनाएए और उसमें प्लांट्स लगाकर धर को सजाएए थैंक्स वर वाचिंग